पाच लोग को एक रिमोट डॉल म्यूजियम में बुलाय जाता है इसके बाद एक एक करकर मिस्टेश लिए मर रहे है अब इसके बीचे का रिजन क्या है? कि सरोय वसको ढूनना है आज क्या हमारी मुवी डॉल मास्टर ये एक होरर थ्रिलर मुवी है इस मुवी की स्टोरी मल्टिलेड है तो इस मुवी का experience वो और भी enhance करती है तो चलिए इस मुवी को explain करना start करती है मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक स्टोरी सुनाई जाती है एक लड़का एक लड़की से बहुत पैयर करता था इसलिए उसने उस लड़की के लिए डॉल बनवाई थी पर उसे ये नहीं पता था कि डॉल भी उससे पैर कर सकती है एक दिन जिस लड़की से वो पैर करता था उसकी लाश उसे मिली और उस लड़की का मर्डर सस्पेक्ट वही बन गया विलेजवालों ने खुद ही उसे पनिश किया, मार डाला और गार दिया लास्ट चीज जो उस लड़की ने देखी वो डॉल थी जिस जगा पर उसे गार रहे थे उसी जगा पर डॉल भी थी डॉल इस लड़के से बहुत पैर करती थी तो हमेशा उसके ग्रेव के पास ही वो बेठी रही है यहाँ इस टोरी में लड़की को मारने वाले भी डॉल ही थी यह स्टोरी हमारी यहाँ खतम हो जा दिये और हम प्रेजेंट दिखाये जाता है हमारा मेन क्यारक्टर हम देखते हैं जिसका नाम है हेमी हेमी अपनी गाड़ी से डॉल म्यूजियम में चाह रही है वो अपने मदर से बात करी होती है कब वापस आएगी किस तरह से जा रही है यह से उसे बताती है यह बाती कर रही है तो भी उसका कॉल कट हो जाता है जिस एरिया में जाती है इस एरिया में कोई भी रेंज नहीं है आगे चलकर एक लड़का उससे लिफ्ट मांगता है ये भी हमारा मेन क्यारेक्टर है जिसका नाव में तेसंग हेमी उसके लिए गाड़ी रोकती है तो तेसंग कहता है कि मुझे डॉल म्यूजियम जाना है ये दोनों एकी जगा पर जा रहे है तो एक साथ जाते है इनका मुझे जाने के लिए रिजन ये है कि ये दोनों डॉल के लिए मॉडल करने वाले है यानि कि जिस तरह से दिखते है उसी तरह से डॉल बनने वाली है यहाँ पर और तीन लोग को भी invite किया गया है तेसंग और हेमी दोनों museum पहुचते हैं और वहाँ पर एक photographer भी है हेमी को देखती है यह photographer उसके फोटो निकाल लेता है हेमी जब इस फोटो को देखती है तब उसके पीछे red dress में एक लटकी थी वो पीछे मूरती है पर पीछे कोई नहीं है museum में dolls को model करने के लिए और कुछ लोग को बुलवाया गया है उसमें एक student है और एक writer है यह जो हमारी writer है यह ज़रा अजीब है इसके हाथ में doll होती है यह किसी से भी जादा बात नहीं करती है उसके चेहरे से यह दुखी लगती है इन सब लोग को अंदर invite किया जाता है इस museum का owner जिसका नाम है चाओ यह इन सब से मिलता है सब लोग अपने आपको introduce करवाते है इनके जो profession ते ही क्या करते है ही मैंने already आपको बता दिये है इनके नाम हम इनके profession से ही मानेंगे अगर आपको इनके नाम से मैं explain करूँगा तो ज़रा complicated हो सकता है इसके लिए ज़रा इससे easy करते है चाओ जब यहाँ तेसंग को देखता है तो ज़रा surprised है चाओ ने तेसंग को कभी भी बुलाया नहीं था तेसंग एक professional model है और चाओ को कभी भी professional model नहीं चाहिए क्योंकि अगर डॉल professional model से बनवाई के तो दनी realistic नहीं लएगे रियल लोगों को बुलाया गया और उनसे model करवाया गया तो यह सही हो सकता है चाओ फिर तेसंग से कहता है कि मैंने तो तुम्हे invite नहीं किया था तेसंग कहता है कि हाँ मुझे पता है पर मुझे यहाँ होना था मुझी museum देखना था और model भी करना था तेसंग यह करने के लिए बहुत ही excited है चाओ तेसंग से कहता है कि पहले हमारी artist से तुम मिलो और फिर हम decide करेंगे यानि कि actual doll create करने वाली अब decide करेंगी कि तेसंग पर डॉल बनवानी चाहिए या नहीं चाओ फिर सब लोग को जहाँ पर डॉल रखी हुएती है वहाँ लेकर जाता है यहाँ बहुत सारी डॉल है तो सब pictures लेने लग जाते है चाओ केता है कि यह सब doll real human से ही inspired है उपर से artist आती है जिसका नाम है इम इम तेसंग को देखती है और उसे वो पसनाता है यानि कि अब वो यहाँ रुख सकता है चाओ फिर सब लोग को उनके rooms दिखाता है हेमी जब अपनी room देखती है तो अचानक से डर जाती है एक बड़ी से doll की हाथों में mirror है इस घर में बहुत सारी dolls है तो यह भी उसका एक part है वो doll के face को notice करती है इस face की details brilliant है हेमी अपने खिटकी से नीचे देखती है तो नीचे एक red dress में लड़की है यह वह लेड़की है जो उसके picture में भी आई थी हेमी को अप डॉल्स के face pictures निकालने है वो writer से मिलने के लिए जाती है उससे कहती है यह pictures लेने के लिए जा रही हो क्या तुम मेरे साथ चलोगी पर यह writer इसमें interested नहीं है वो writer से कहती है कि यह जगा जड़ा strange है क्या तुम में नहीं लगता यह सुनकर writer उससे अंदर बुलाती है अंदर एक chandelier है और उस पर भी बड़ी सी doll है यह doll देखकर writer भी डरी हुई थी हेमी उसका भी photo लेती है कहती है कि इतनी जादा details है ऐसा लगता है कि इन में भी soul है हेमी यहाँ पर writer के doll पर बैठने वाली थी पर writer ने गुसा होकर वो doll अपने हाथों में ले ली हेमी उसे sorry कहती है हेमी पुछती है कितने सालों से तुमारे पास यह doll है writer कहती है कि जब से मैं छोटी थी तब से मैं पास यह doll है और यह doll नहीं है इसका नाम भी है उससमझती है कि इस doll में soul है और उसका एक अच्छा friend वो है उसे लगता है कि उसने doll adopt की थी as a real person ही उसे treat करती है हेमी को ऑजप लगता है कि doll का नाम भी है Hemi कहती है कि मैरे डॉल का नाम मुझे कभी भी याद नहीं है हमेशा नहीं beautiful डॉल आती थी तो पुरा ने डॉल को में fake दीती थी इनकी conversation यहीं खतम होती है next इन में हम देखते है कि जब Hemi photos ले रही थी तभी उसे strange आवाजे सुनाए दी यह आवाज एक डोर के नीचे बेस्मेंट से आ रही थी हेमी यह देखने के लिए नीचे आती है पर चाव अंदर है हेमी पुछती है किस बेस्मेंट में क्या है चाव कहते हैं यह जगा वाइन स्टोर करने के लिए बहुत ही अच्छी है क्योंकि यहां का टेंपरेचर राइट है थोड़ी दर में यह सब मिलकर लंच करते हैं लंच करते हो फिर से राइटर की डॉल का सब्जिक निकलता है यह आपर उसे पूछा जाता है कितने साल होगे तुमारे पास यह डॉल है इस राइटर को year, month, or day सब कुछ पता है इसमें इसे student कहती है कि इतने साल होगे तुम इसे fake क्यों देती है photographer कहता है कि इसमें soul हो सकती है वो फिर explain करता है कभी-कभी जो चीज़े हम use करती है जो हमें अच्छी लगती है उसमें soul आ जाती है सब लोग को यह bullshit लगता है artist कहती है कि जब भी मैं कोई doll बनाती हो तो मेरी पूरी soul उसमें डाल देती हो यह एक अच्छा way है चीज़ों को देखने के लिए तो सब लोग इस पर agree करते है lunch के बात doll के पास सब लोग photo ले रहे है यहां हम देखते है यह writer का जब photo लिया जा रहा था तो अचानक से वो disturb हो जाती है उसे कुछ आवाजे सुनाई देती है और इस आवाजों को रेजिस्स करती है वो चकर आकर नीचे किर जाती है उसके bag में उसकी कुछ दबाईया थी तो यह सब उसे देते है और उसके room में जाकर उसे सुना देते है writer को यह सब हो रहा था तो सब लोग distracted थे इसका फाइदा उठा कर तेहसंग वहाँ से निकल जाता है डारेक्ली चाओ के office में आता है चाओ के office में कुछ ढून रहा है सब चीजे investigate कर रहा है चाओ अचानक से office में आता है तो तेहसंग वही cupboard में छूप जाता है इस cupboard में हम देखते है तेहसंग के neck के पास हाथ आ चुका है तेहसंग डर कर देखता है तो एक बड़ी सी doll यहाँ भी है थोड़ा सा आवाज होने की वज़े से चाओ को पता चल जुका है कि तेहसंग यही है तेहसंग को भाहर निकाल कर पूछता है कि यहाँ तुम क्या कर रहे थे तेहसंग केता है कि मेरी girlfriend को मैं call करना चाता था पर यहाँ network नहीं है इसलिए मैं आपका phone यूज कर रहा था चाओ उसे warning देकर छोड़ देता है नेक सिन में हम देखते है कि चाओ basement में आता है और एक आदमी को वहाँ बांदा हुआ है इसी basement में इन सब पाचों लोग के photos भी है चाओ इस आदमी को कही कर जाता है कि वो वापस आएगा हेमी student के साथ hang out कर रही होती है हेमी के हाथ पर एक बड़ासा scar है जो student देखती है student इसके बारे में उसे पूछती है हेमी कहती है कि मैं चोटी थी तभी एक by accident मेरा हो गया था उसी वज़े से मुझे चोट लगी थी तो राइडर के डॉल नीचे पड़ी हुई थी, तो हेमी उसे उटाती है और एक चेर पर रख देती है, इसके बाद डिरेक्टली हम देखते हैं कि वो डॉल राइडर के पास आ चुकी है, हेमी ज़रा म्यूजियम से बाहर निकलती है, वहावर फिर से उसे रेड्रेस वाली ल श्रेंज लगता है, यह दोनौ बात करते हैं, तभी आर्टिस्ट मिन हेमी को बुला लेती है, हेमी उसे मिलने के लिए जाती है, आर्टिस्टो से करते हैं, तुम भी डॉलस में बहुत इंट्रेस्टेट हो, हAREमी एक सकल्प्चर है, इसलिए उसे डॉलस में बहुत इंट्र आर्टिस कहती है कि मुझे लगा तुम एक दूसरे को जानती हो मिना हमेशा तुमहरे बारे में बहुत सारी बाते करती है मिना ने कहा था कि हैमी जब उसे पहली वाल देखीगी तो उसे रिगर नाइस कर लेगी यह सब कहेकर आर्टिस हैमी को जाने के लिए कहती है नेक्स्ट रूम से मीना बाहर निकलती है हार्ट प्रोकन है और रो भी रही है हेमी जब अपनी रूम में आती है तो राइटर जग चुकी है वो बहुत ही गुसिम है क्योंकि उसकी डॉल को किसी ने काट डाला है यह राइटर हेमी को इसके लिए मार ही डालना चाती है यहाँ बार एक फोटो हम देख सकते है जिसमें हेमी डॉल को मार रही है हेमी इसे डिनाय करती है कि उसने इसा कुछ भी नहीं किया है वो राइटर को फिर से चक्कर आती है और वही वो गिर जाती है नेक्सिन में हमें आर्टिस्ट इम और चाव यह दोनों बेस्मेंट में आयो होई दिखते है जिस आदमी को उन्होंने चेन करकर रखा है उससे वो पुछते है कि तुमारे लास्ट आयो है तुमें करोगे या नहीं उससे थोड़ा सा वक देखकर वहाद से वो चले जाते है रात में बाकी लोग जब डिनर कर रहे है तो सब वर्णर करते है कि डॉल को किसने मारा होगा इसमें फोटोग्राफर कहता है कि हमें पता नहीं कि किसने मारा है पर जो भी किया था उसके पीछे सिम्बॉलिक मिनिंग था ये सब इंट्रेस्टेट हो जाते है ये फोटोग्राफर कहता है कि डॉल में सोल होती है और ये सोल उनके नेक से नीचे जाती है अगर उनके नेक से हम उसे तोड़ते तो हमर सकती है उसी तरीके से रैटर की डॉल भी मारी कई थी ये बहुत ही सूपर स्टीजिस है तो उस पर कोई भी बिलीव नहीं करता फोटोग्राफर और भी उन्हें कन्विन्स करता है वो कहता है यहां आसपास ये गाव है जहां पर एक डॉल ने बहुत सारे लोगों से बदला लिया था यहां बैठे हुए सब लोग रियलाइज करते कि एक्चुल में ये सब लोग उसी गाव से है यानि कि इनके एंसिस्टर वही रहते थे इन सब को बहुत ही अजीब लगता है वो राइटर रात में उठती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके रूम में कोई है वो यहां वहाँ दिखती है पर उसके शैंडिलियर में जो डॉल थी और वो अलाइव हो चुकी है उस पर जबक पड़ती है उसे मार डालती है डिनर करकर हेमी ज़रा म्यूजियम से बाहर निकलती है उसे फिर से वहां मीना दिखती है मीना रो रही है तो हेमी उसे बोचती है कि तुम रोक क्यों रही हो मीना गहती है कि तुमने मुझे पहचाना नहीं तुम ऐसा क्यों कर रही हो तुम मुझे पहचान नहीं पारी इसलिए मैं बहुत ही सैड हू हेमी मीना उको सहारा देने के लिए उसके हाथ पगड़ती है, पर इसके हाथ खून से भरे हुए है, हैमी इससे बहुत ही डर जाती है, और भागने लगती है अचानक से इसका बेर फिचलता है और नीचे गीर कर वेहोश हो जाती है नेक्से में हम देखते हैं कि व्राइटर की तबियत केसी है, यह चेक करने के लिए स्टूडन उसके रूम में आती है, अंदर उसे ब्राइटर लटकी हुए मिलती है यह बहुत ही डर जाती है, सब लोग को जब यह पता चलता है, तो सब लोग बहुत डर चुके है, चाव सब को चेक करते हैं, तो हर टौइलेट में एक डॉल है, यह स्टूडन बहुत डरती है पर फिर भी उसे जाना पड़ता है बहुत देर होती है, पर फिर भी वह बहार नहीं आती, फोटोग्राफर वंडर करता है कि अंदर चल क्या रहा है, यह जानने उसका गाड़ी में पीछा करता है पर आगे चल कर फोटोग्राफर का भी एक्सिडन्ट हो चुका है, और हो मर चुका है नेकसी नम देखते हैं, हमी जब बेहोश है तो उसे अपनी बच्पन की एक याद आती है इसके इस मेमरी में एक डॉल के साथ तो खेल रही है, और यह डॉल मीना की ही है वो सबने में डर कर उठ जाती है वो भागते बागते चाहो के आफिस में पहुचती है अपनी मदर को कॉल करती है उसकी बच्पन की डॉल कैसी थी या अपनी मदर से वो कन्फरम करवाथी है यह बहुत ही डर चुकी है क्योंकि उसकी बच्पन की डॉल जिन्दा होकर वापस आ चुकी है अचानक से वहाँ मीना भी आती है मीना उसे कहती है क्या अब तु मुझे पहचान रही हो हेमी कहती है कि मैं तुम से डरती हो मैरे पास मताना और वहाँ से भागती है मीना को बहुत ही हर्टफूल महसुस होता है हेमी अब यहां से भाग रही है अपनी कार की चावी निकालती है पर आगे चल कर ही चावी नीचे गिर जाती है अचानक से तेसंग उसे पकड़ लेता है वह गयता है कि तुम ही वो किलर हो जो सब लोग को मार रही हो क्योंकि सब लोग मर जुके है सिर्फ हेमी बची हुई है हेमी कहती है कि मैं तुम्हें सब को समझा सकती है उसे कहती भी है कि उसके बचपन की डॉल सब लोग को मार रही है पर यह वो बिलीव नहीं कर पाता तेसं कहता है कि मैं एक पुलिस ओफिसर हो यहाँ काम करने वाला आदमी मर गया था तो उसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए मिहा अंडर कवर आया था उपर से आर्टिस्ट इम आ जाती है तेसं उससे कहता है कि मैंने कल्पिट को ढून लिया है यही यह सब कर रही है इम पुछती है यह तुमें क्यों लगता है कि इसने ही किया है एक्च्छल में एक सांग के पास एक फोटो है जिसमें दिख रहा है कि हैमी स्टूरंट को मार रही है हमने देखा था कि फोटोग्राफर ने स्टूरंट के टॉयलेट में फोटो ली थी ये वही फोटो है इस फोटो में साब साब दीख रहा था कि हमी स्टूरंट को मार रही है आर्टिस्ट इम टेसंग को फिर से इस फोटो को देखने के लिए कहती है अचानक से इस फोटो में से हेमी गायव हो जाती है इम फिर रहे थी है कि तुमने जो थेरिस बनानी थी वो बना ली अब मेरी सुरो एक लड़का था जो एक लड़की से बहुत प्यार करता था उस लड़की को किसी ने मार डाला पर गायव वालों ने पूरा शक इस लड़के पर डाल दिया मुवी के फस में हमें जो स्टोरी सुनाए गई थी ये वही स्टोरी है इस लड़के की डॉल उसे प्यार करती थी उसने ठान लिया था कि सब लोगों से वो बदला लेगी उसने इस विलेज के सब लोगों को मार डाला था जिन लोगों ने उस लड़के को मारा था उन्हीं लोगों की नेक्स जनरेशन ये पास लोग थे जो अब म्यूजियम में आये थे इन में से तीन लोग मर चुके है सिर्फ हैमीन और तेसंग बचा हुआ है ये डॉल अभी भी इन सब लोगों को मार कर बदला लेना चाहती है हम एक फ्लेश बैक देते हैं जिसमें हमें इम और उसका हस्बंड लिखता है जो बेस्मेंट में बंदा हुआ आदमी है वो इम का ही हस्बंड है जब इम और उसका हस्बं यंग था तब उन्होंने इस डॉल को देखा था और इस डॉल को अपने घर पर वो लेकर आये थे पर इसी डॉल की सोल अब इम में खुश चुकी है और वो सब लोगों से बदला ले रही है इम कहती है कि तुम दोनों तडब तडब के मरोगे और वहाँ से निकल जाती है तैसक इम के पास जाने के कोशिश करता है पर इनकी गंतन पूरी पीछे गुमती है यह बहुत ही डर जाते है अब इन दोनों को जल्दी से यहाँ से बाहर निकलना है वो हेमी से बुचता है कि तुमारी कार कीस कहा है उसे लोकेशन बताती है तुनने के लिए निकल पड़ता है हेमा अपना प्रोटेशन कर सके उसके लिए उसे एक गं दे देता है हेमा जब अकेली थी तब उसके पास मीना आती है मीना उसे यह थी है कि इमने मुझे कहा है कि अगर मैं उसके हिल्प करूँगी तो तुम्हें वो जाने देगी मीना ही थी जो सब लोग को मार रही थी हेमा डर कर मीना पर गं चलाती है मीना अंदर से हर्ट हो जाती है पर अपना काम कंपलीट करने के लिए वो हाँ से निकल पड़ती है मीना तेसं के पास जाकर उसे लटका देती है हेमी हत्कड़ी से बंदी हुई थी पर तेसं को हेल्प करने के लिए यह हत्कड़ी ओ तोड़ देती है अचानक से उसे फोटोग्राफर की बात यादाती है अगर डॉल को मारना होगा तब उसे गर्दन तोड़ देनी है मीना की डॉल उसने इम के रूम में देखी थी तो डॉल ढूनने के लिए वहाँ पोच्चती है इस डॉल को तोड़ने ही वाली थी पर वहाँ मीना पोच्च आती है और इस डॉल को गाइप कर देती है मीना कहती है कि तुमने तब मुझे छोड़ क्यों दिया था तुम मझे हट क्यों कर रही हो मीना की आखे अफलाल हो चुकी है वो बहुत ही गुस्से में है जल्दी से हेमी वहाँ से भाग जाती है इसके नेकसिन में चाओ को बेसमें में आते होए दिखते है इम के हजबन को यहाँ बांदा हुआ है इसे ओ बात ही करता है चाओ कहता है कि तुमें हमारे लिए एक डॉल बनवा नहीं पड़ेगी यह डॉल सिर्फ इम का हजबन बना सकता है क्योंकि उसे ये करना आता है ये डॉल जो बनवाना चाते है ये उस लड़के की है जिसे मार दिया गया था अगर लड़के की डॉल बन जाए तो उसमें सोल आ सकती है ये लड़का और उसकी फ्रेमी का हमेशा एक साथ रह सकते है चाव आर्टिस्ट इम का प्रदर है उस डॉल ने आर्टिस्ट को पजेस्ट कर लिया है डॉल ने कहा है कि उसका प्यार जो लड़का है उसके अगर तुम डॉल बनाओगे तो आर्टिस्ट को जाने देखी इसलिए ये सब चाव कर रहा है आर्टिस के हस्बन को पता है यह डॉल जो है वो एक evil डॉल है वो इस डॉल को help नहीं कह सकता इसके लिए हो मना करता है आर्टिस के हस्बन यह डॉल create करें इसलिए चाव और आर्टिस दोनों मिलकर इसे torture करते थे यह chain से बंदा हुआ है पर इन chain को तोर देता है चाव को ही बान कर वहाँ से उपर आता है इसके बाद नेक्सिन में हम देखते है कि मिना अब तेसंग और हीमा इन दोनों को मार डालने वाली थी तेसंग हेमी को protect करते हुए खुद मर जाता है मिना हेमी के पास आती है और उसे हो मारने वाली थी तभी हेमी के हाथ पर सकार उसे दीख जाता है उसे बच्चपन की एक याद आती है हेमी छोटी थी और अपने डॉल से यानि कि मिना के साथ वो खेल रही थी यह खेलते खेलते रस्ते पर आके रस्ते पर इन दोनों से एक गाड़ी ठकराने वाली थी पर हेमी ने मीना को प्रोटीक किया था अब मीना को रेलाइज होता है कि हेमी बच्चपन में उसे बहुत प्यार करती थी इसलिए अब उसे वो छोट देती है यहाँ पर आर्टिस्ट इम पोच्ट दिये आर्टिस्ट ने मीना को कहा था कि हमी को मार डाले, पर मीना अब यह नहीं करने वाली, आर्टिस इस पर बहुत ही गुस्सा होती है, मीना की डॉल को तोड़ देती है, मीना इसी वज़े से मर जाती है, आर्टिस्ट हमी को मारने के लिए उसका गला दबाती है, तबी उस पर गोली चल जाती है, यह आर्टिस् जखमी है पर फिर भी हो हेमी के पास ही जा रही है हेमी को मारना चाहती है हेमी एक चाओ को लेकर आर्टिस को मार डालती है आर्टिस के हजबन ने भी चाओ को मार डाला है आर्टिस अभी भी थोड़ी सी जिंदा है उसका हजबन उसके पास आता है आर्टिस कहती है कि अब मैं मर रही हूँ तब उस डॉल ने मुझे जाने दिया है जब डॉल उसके शरीर में थी तब उसे बहुत ही तकलीव दे रही थी आर्टिस्ट अपने हस्बंड को उसे मारने के लिए थैंक्यू कहती है उसने उसे मुक्त कर दिया है जो भी सब लोग मरे है तो आर्टिस्ट का हस्बंड और हीमा इन सब की बॉड़ी जला देते हैं यही हमारी मुवी खतम हो जाती है तो इस मुवी में एक इविल डॉल एक लड़की से पैर कर दी थी इसे वज़े से उस लड़की की प्रेमिकाओ को भी उसने मार डाला लोगों ने उस लड़के को मारा तो इन सब लोगों से बदला लेने के बाद भी उसकी जनरेशन को मार दिया रहे थी जब आर्टिस्ट और उसका हस्बंड इस डॉल को अपने घर लेकर गए तो आर्टिस्ट को इस डॉल ने पोजिस कर लिया उस लड़के को मारने वालों की न्यू जनरेशन अभी भी जिन्दा थी इसलिए आर्टिस्ट और चाव ने इन सब को म्यूजेम में बुलाया और एकेक करकर मारने वाले थे हेमी ने बज़वन में अपनी डॉल को अबेंडन कर दिया था उस डॉल को इन्होंने अलायव किया और सबसे बदला लेने के लिए यूज़ कर रहे थे उन्होंने डॉल को कहा था अगर वो उसे हेल्प करेगे तो हेमी को जाने देंगे वो ऐसा कभी भी करने नहीं वाले थे आर्टिस्ट चाव की सिस्टर थी और डॉल ने आर्टिस्ट को पुझेस कर लिया था डॉल ने चाव को कहा था कि अगर वो उसे हेल्प करेगा तो वो आर्टिस्ट को जाने देगी इसलिए सब वो कर रहे थे आर्टिस्ट का हाजबन इन सब के लिए मना कर रहा था इसलिए उसे basement में burn कर दिया गया था लास्ट में हम देखते हैं कि artist का husband artist को मार कर उसे मुक्त कर देता है हिमा की doll Mina उसे protect करते हुए ही मर गई लास्ट में हम सब लोग की body जलाते हैं यानि कि किसी भी soul किसी और चीज में न गुश जाए इसी तरह से इस movie की ending हो जाती है यही हम आज का वीडियो खतम करते हैं अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को like कर देजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर देजे और bell notification आइकोन दबने मत भूले फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब ते के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिये